हाई फ्रेंड्स यू नेक्ष्ट में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में बात करेंगे टीटिये एक्जाम के बारे में जिनोंने भी टीटिये का फॉर्म डाला है भले वो एसो होटी कल्चर का हो माली का हो पटवारी का हो और भी बहुत सारे पोश्ट है उसका तो आप सब को जैसा की पता है कि इसका लाश्ट इट भी एक्स्टेंड हो गया था वो 15 मई और 20 मई हो गया था तो जब ये सारा प्रोसेस खत्म होगा उसके बाद सब लोग बहुत ही बेसबरी से इसके एक्जैम का वेट कर रहे हैं कि एक्जैम डेट कब होगा और आप सबको पता है कि DTA जो है टाइम पे एक्जैम कंड़क्ट करा देती है इसका जो पिसला रेकॉर्ड देखे तो लेकिन इस बार COVID-19 की बज़े से देर हो रहा है अगर सब कुस सही होता तो जून में एक्जैम हो गया होता तो फ्रेंट्स चलिए टाइम नवेश्ट करते हुए हम लोग ये देखे कि इसका एक्सपेक्टेड एक्जैम डेट क्या हो सकता है तो फ्रेंट्स अगर पूरे लॉजिक से बात करें हम तो जूलाई में तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि जूलाई में भले सारे स्कूल कॉलेज वगयरा खुलने लगे हो और बोर्ड एक्जैम वगयरा हो रहा हो और अगर हम ऑगस्त की बात करें तो ऑगस्त में भी नहीं होने के चांस बहुत कम है क्योंकि इसका जो एक्जैम है वो TCS कंड़क्ट कराती है और जो लोग प्रिप्रेशन कर रहे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि SSC का जो CHSL वाला पेपर है इसमें कोई भी डेट खाली नहीं है तो आप सब सोच रहे हैं किस से क्या लेना देना तो फ्रेंट्स में आप सब को बता दू TCS ही दोनों का एक्जैम कंड़क्ट कराती है DDA का भी एक्जैम और SSC का भी एक्जैम तो ऑगस्त में भी टाइम डेट नहीं खाली है अगर देखे तो सेप्टेंबर में कुछ डेट खाली है तो फ्रेंट्स से ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि यह DDA का पेपरे वो सेप्टेंबर मन्त में हो सकता है तो आप लोग अपने पढ़ाई को continue रखे थोड़ा सा भी वो देख ना ले कि मतलब चलो तरह आराम से पढ़ाई करेंगे क्योंकि DDA जो है उसने नोटिफिकेशन में भी साफ साफ लिखा है कि इसका जो एक्जैम डेट है वो 15 दिन पहले आपको बताया जाएगा और तीन दिन पहले इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा तो इसलिए हमें जब भी एक्जैम डेट का पता चलेगा एक सर्प्राईज ही मिलेगा तो आप लोग अपने पढ़ाई को continue रखे और इसी तरह का कोई भी अप्डेट होगा तो मैं आपके साथ शेयर कर दिया करूंगी जो भी official होगा और friends हाँ यहाँ बात करें अगर आप लोग को DDA के बारे में कुछ और जानना हो इसके एक्जैम से related books बगेड़ा और खास करके जिन्होंने जो लोग एसो होटी कल्चर के लिए फॉर्म डाले हैं उन सब को अगर बुक बगेड़ा की जानकारी लेनी हो जो लोग selfish टड़ी कर रहे हो तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो कि कौन सा बुक पढ़ना है क्या पढ़ना है मैं आप लोग के लिए अगला वीडियो में ये मतलब मैटर लेके आ सकती हो और इससे related वीडियो बना सकती हो दो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग